साथियों नमस्कार, कैसे हो आप सभी। साथियों, Reet Mains की जब बात करें तो उसमें इंग्लिश आती है अठारह नंबर की, जिसमें दस नंबर की ग्रामर है, आठ नंबर की शिक्षण विद्या है। आठ नंबर की शिक्षण विद्या अपन शुरू कर चुके हैं, जिसमें प्रिंसिपल ऑफ इंग्लिश अपन ने पढ़ लिया। अब बात करेंगे मेथड Of Teaching English, अंग्रेजी अध्यापन की विधियाँ क्या है। अंग्रेजी पढ़ाने के लिए कुछ विधियाँ लगती हैं, कुछ विधियाँ हैं, कुछ ओल्ड विधियाँ हैं जो पहले चलती थी, ओल्ड मेथड, कुछ न्यू मेथड है। देखो, मेथड यानी होती है विधि, मेथड का अर्थ होता है विधि। आप किस चीज़ में क्या चीज़ प्रयोग में ले रहे हो, यानी कि आप इंग्लिश पढ़ाते समय कौन सी विधि, कौन सी प्रक्रिया को प्रयोग में ले रहे हो, उसको विधि कहते हैं, मेथड कहते हैं। मेथड ओल्ड मेथड जो पहले से चली आ रही है, न्यू मेथड जो नई प्रणाली है, ठीक है। क्योंकि अंग्रेजी क्या है, मातृभाषा नहीं है भारत, भारत के लोगों की, तो उसको पढ़ाने की कुछ विधियाँ होती हैं, ठीक है। बात करते हैं, देखो जो ओल्ड मेथड है उसमें सबसे पहली बात आती है ट्रांसलेशन कम ग्रामर मेथड। इसको हम जीटी मेथड भी कहते हैं, जीटी मेथड, ठीक है। इसको क्या कहा जाता है, जीटी मेथड। जीटी मेथड कहा जाता है ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड या ट्रांसलेशन कम ग्रामर मेथड इसको कहते हैं, ठीक है। This method is known as the Persuasion method in USA. USA में इसको परसुएशन मेथड भी कहा जाता है, परसुएशन मेथड कहा जाता है इस मेथड को यूएसए में, ठीक है। ठीक है साथियों, अब देखो अठारहवीं सदी में बनाया गया ये जो मेथड है, अठारहवीं सदी में बनाया गया था, ठीक। अब कुछ विद्वान हैं इस मेथड के पीछे, उनका नाम है, देखो एक है जॉन सेडेनस्ट्रकर, जॉन सेडेनस्ट्रकर, प्लोइड्स, ठीक है, ओलेंड, Ollendorff and John, Ollendorff and John Medinger, ठीक है। ये इस विधि के प्रणेता माने जाते हैं, ठीक। इस विधि को हम सभी क्लासिकल मेथड भी कहते हैं। देखो इस विधि के नाम है कई, क्लासिकल मेथड और जीटी मेथड। इस विधि को क्लासिकल मेथड भी कहा जाता है, क्लासिकल मेथड भी कहा जाता है क्योंकि पुरानी विधि है, ये पुराने से चलती आ रही है, ठीक है। अब कुछ बातें हैं, देखो ट्रांसलेशन कम ग्रामर मेथड को आप जीटी मेथड भी कहोगे, क्लासिकल मेथड भी कहोगे। यूएसए में इसको परसुएशन मेथड भी कहते हैं। जॉन सेडेनस्ट्रकर, प्लोड्स ठीक है, और ये ओलेंडॉर्फ एंड जॉन मेडियंगर इसके प्रणेता माने जाते हैं। अब किस काम आती है ये, ये बात भी देख लेते हैं। अनुवाद देखो क्या है, ये क्या बताता है। अनुवाद करने से जो होती है विदेशी भाषा आसान हो जाती है, ऐसे कहती है ये। जो ट्रांसलेशन कम ग्रामर मेथड है, ये ऐसे कहता है कि ट्रांसलेशन करके पढ़ाओ, यानी किसी भी चीज़ को ट्रांसलेट करके बच्चों को समझाओ, अनुवाद करके। अनुवाद करने से क्या होगा, कोई भी कोई भी जो चीज़ है, विदेशी जो भाषा है, वो सरलता से सीखी जाती है। ठीक है, व्याकरण को महत्वपूर्ण माना गया है इसमें, व्याकरण को भाषा की आत्मा माना गया है, व्याकरण को इम्पोर्टेंट माना गया है। ठीक है, grammar is the soul of language. ठीक है, a foreign language can be learn easily through translation. अनुवाद करके एक जो फॉरेन लैंग्वेज है, जो विदेशी भाषा है, उसको अनुवाद करके हम आसानी से सीख सकते हैं इस विधि में। ठीक है साथियों, अब देखो इसके कई कार्य हैं। अब देखो अब कैसे, अब महत्वपूर्ण इस विधि में है पाठ्य पुस्तक को अहम माना गया है, पाठ्य पुस्तक को, बुक्स को, ठीक है, बुक्स इंपॉर्टेंट माना गया है इसमें। इंपॉर्टेंट किसको माना गया है? बुक्स को, है। पाठ्य पुस्तक को महत्वपूर्ण माना गया है, व्याकरण को इंपॉर्टेंट माना गया है, व्याकरण के नियमों को, नियमों को, ठीक है, रूल ऑफ ग्रामर, इनको, ठीक है, जो भी आपके पढ़ने की सामग्री है इसको इम्पोर्टेंट माना गया है। आपकी शब्दावली, ठीक है, इसको वोकेबलरी आपकी कैसी है, वोकेबलरी कैसी है, इसको इम्पोर्टेंट माना गया है। ठीक है, books are important role in this method, books are important role in this method. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है। इसमें आपसे पूछ सकते हैं कि बुक किस मेथड में ज़्यादा इंपॉर्टेंट भागीदारी रखती है, तो वो रखती है book translation cum grammar method में। ठीक है, अब देखो कुछ बातें बताऊंगा आपको। अब इस विधि में ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जो बताऊंगा अब आपको। इस विधि में जो अध्यापक होता है वो पहले प्रत्येक वाक्य को पढ़ता है तथा मातृभाषा में अनुवाद करता है। जैसे मातृभाषा है, मान लीजिए हमारी मातृभाषा, मान लीजिए क्या हमारी मातृभाषा है हिंदी, ठीक। तो सबसे पहले जो अध्यापक है वो अध्यापक जैसे इंग्लिश पढ़ रहा है तो उसको इंग्लिश में पढ़ेगा, ठीक है, फिर उसको हिंदी में ट्रांसलेट करेगा, हिंदी में ट्रांसलेट करेगा। तो सबसे पहले अध्यापक प्रत्येक वाक्य को पढ़ता है जिस भाषा में वो लिखा हुआ है, जैसे इंग्लिश में पढ़ेगा, फिर उसको हिंदी में ट्रांसलेट करेगा, मातृभाषा में ट्रांसलेट करेगा, और बीच बीच में व्याकरण के बिंदुओं के नियम के बारे में बता देगा। जैसे मान लो बीच बीच में ग्रामर आई तो वो बता देगा भाई यहाँ पे ग्रामर आई है, ये तरीके से यूज हुआ है, इस प्रकार से इस, इस जो ये इस प्रकार से इस मेथड को पढ़ाया जाता है। सबसे पहले जो भाषा है, जैसे इंग्लिश भाषा, तो इंग्लिश में अध्यापक पढ़ेगा, उसको हिंदी में ट्रांसलेट करेगा। पढ़ते समय जो भी ग्रामर के नियम आएंगे उन्हें वो पढ़ाता चला जाएगा। इसमें मातृभाषा को प्रमुख माना गया है, ठीक है, मदर टंग को इम्पोर्टेंट माना गया है इसमें, मदर टंग इम्पोर्टेंट रोल उसमें माना गया है मदर टंग का, ठीक है, ठीक है। अब ग्रामर इसमें निगमन तरीके से पढ़ाई जाती है, ग्रामर is taught deductively, ठीक है, मतलब निगमन तरीके से कैसे, जैसे मान लो इंग्लिश पढ़ा रहा है, हिंदी बीच में ट्रांसलेट कर रहा है और बीच बीच में बिंदुओं को किससे समझा रहा है, बीच बीच में व्याकरण के बिंदुओं को भी अध्यापक है जो समझाता जा रहा है, ठीक है साथियों। इसमें क्या होता है, निगमन तरीके से कैसे पहले नियम बता देते हैं, बाद में पढ़ाते हैं, यानी व्याकरण के नियम बताते हुए, व्याकरण के नियम बताते हुए पढ़ाता है। इसलिए इसको ये जो विधि है नॉन टू अननोन चलती है, ज्ञात से अज्ञात की तरफ चलती है। ये भी आपसे पूछ सकते हैं, नॉन टू अननोन, ज्ञात से अज्ञात की तरफ, ज्ञात से अज्ञात की तरफ ये जो विधि है वो चलती है, ज्ञात से अज्ञात की तरफ ये विधि चलती है साथियों। कई इसके गुण हैं। अब ये गुण क्या हैं इस विधि के, ध्यान देना। ये एक सरल विधि है, पैसा कम लगता है, पैसे बचाने वाली विधि है, कक्षा में आसानी से इसका प्रयोग कर सकते हैं। हम्म, कक्षा में आसानी से प्रयोग होने वाली विधि है ये, आसानी से इसका उपयोग हम कर सकते हैं, इसका उपयोग कर सकते हैं, ठीक, आसानी से, ठीक है। ये विधि जो है साथियों, देखो अब क्या होता है, कई बार क्या होता है, इससे वास्तविक जो आप पढ़ा रहे हो, जैसे इंग्लिश पढ़ा रहे हो, तो वो कहीं लुप्त हो जाती है, क्योंकि आप किसका सहारा ले रहे हो, आप सहारा ले रहे हो इसमें मातृभाषा का, ये इसका दोष है, ठीक है। स्वर उच्चारण मर जाता है, अभिव्यक्ति की आज़ादी है वो ख़त्म हो जाती है, ठीक है। यह मेथड एक प्रसिद्ध सूक्ति यानी प्रसिद्ध पूर्ण से अंश के विपरीत है। भाई ऐसा कहा जाता है कि पूर्ण से अंश की तरफ चलना चाहिए, इसके ये विपरीत है, ये अंश से पूर्ण की तरफ चलती है, ठीक है। क्यों चलती है? क्योंकि इसमें जो होता है शब्द को अध्यापन की इकाई माना जाता है, वाक्य को नहीं। और ऐसा कहा जाता है कि वाक्य को अध्यापन की इकाई माना जाना चाहिए, लेकिन इसमें शब्द को अध्यापन की इकाई माना जाता है। बहुत ही सरल विधि है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। कक्षा में, कक्षा में आसानी से उपयोग हो सकता है। अनुवाद करते हैं इसमें, व्याकरण अनुवाद करते समय पढ़ा देते हैं। ये इंपॉर्टेंट बातें मैंने बताई है। अब चलते हैं डायरेक्ट मेथड में। देखो डायरेक्ट मेथड भी एक ओल्ड मेथड है, ठीक है। इसमें क्या होता था, देखो अपन ने ट्रांसलेशन कम ग्रामर मेथड पढ़ा तो इसमें अनुवाद करके सीखते हैं। अब डायरेक्ट मेथड में क्या है ये चीज़ अपन देखते हैं, ठीक है। ये जो विधि है ये तकरीबन 1850 की विधि है, ठीक है। The latter half of the nineteen century, यानी half of the nineteen century, यानी नाइनटीन सेंचुरी जब हाफ हो चुकी तब की ये विधि मानी जाती है, ठीक है साथियों। अब चलते हैं, देखो जो ये विधि है, चलते हैं साथियों। अब देखो इस विधि की जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, इस विधि की जो भी महत्वपूर्ण चीज़ है वो क्या है। इस विधि की महत्वपूर्ण चीज़ है कि बच्चे को जो भाषा आप सिखा रहे हो, भाषा जो भी आप टारगेट लैंग्वेज उसको सिखा रहे हो, उसका तरीका है उसको वो आदत में डालिए। आप आदत में, भाषा को आदत में डालिए। मातृभाषा का सहारा लेना इस विधि में वर्जित है। मातृभाषा का आप सहारा नहीं ले सकते इस विधि में, मातृभाषा का उपयोग आप नहीं कर सकते। आप जो भी टारगेट लैंग्वेज सिखा रहे हो वो डायरेक्ट सिखाइए, ठीक है, क्योंकि ये विधि विश्वास रखती है कि जो भी आप भाषा सिखा रहे हो वो आदत में आनी चाहिए बच्चे की। जिस भी बालक को आप भाषा सिखा रहे हो आदत में आनी चाहिए, डेली रूटीन में वो भाषा आनी चाहिए। आप उसमें जो मातृभाषा है उसका प्रयोग नहीं कर सकते, टारगेट लैंग्वेज को डायरेक्ट सिखाइए आप, ठीक है, ठीक है। ये सोचती है कि आप जो भाषा उसको सिखा रहे हो उस भाषा में ही वो बच्चा सोचे, ठीक है, उसी में ही वो विचार करे। ऐसी डेवलप कर दो आप कि जो सोच है, विचार है, वो उसमें उसकी विचार सोच को विकसित कर दो। इस प्रकार से ये भाषा पढ़ाई जाती है, ठीक है। चलते हैं आगे। यानी कि इसमें आप ट्रांसलेशन मेथड का उपयोग नहीं कर सकते। यानी कि आप जैसे मान लीजिए इंग्लिश पढ़ा रहे हो तो उसको आप ट्रांसलेट नहीं कर सकते, हिंदी भाषा में ट्रांसलेट करके नहीं पढ़ा सकते, डायरेक्ट आप उसको पढ़ाइए, ठीक है। अब इसमें ग्रामर जो सिखाई जाती है वो नियमों के आधार पर नहीं सिखाई जाती। पिछली में अपन ने पढ़ा ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड में, उसमें नियम बता दिया जाता है। इसमें नियमों के आधार पे आपको जो ग्रामर है वो नहीं सिखाई जाती।
नहीं सिखाई जाती। नियमों के आधार पे आपको ग्रामर नहीं सिखाई जाती है इसमें, ठीक है। ग्रामर विवेचनात्मक रूप से पढ़ाई जाती है, उसका आप विवेचन करो, इस प्रकार से ग्रामर पढ़ाई जाती है, ठीक है। इस विधि में ज़्यादा मौखिक अभ्यास जरूरी है, मौखिक अभ्यास पे बल देती है ये विधि। मौखिक अभ्यास इसमें इम्पोर्टेंट है साथियों, मौखिक अभ्यास, ठीक है। मूर्त से अमूर्त की तरफ चलती है ये विधि, concrete to abstract, concrete to abstract की तरफ चलती है, यानी मूर्त ज्ञान से आप अमूर्त की तरफ जाइए। जो ज्ञान व्यक्ति को दिख रहा है उससे फिर धीरे धीरे अमूर्त की तरफ आप बढ़िए, ठीक है। अंग्रेजी माध्यम में सिखाई जाती है ये भाषा, इंग्लिश से सिखाई जाती है, ठीक है। इसमें आप विजुअल एड्स का प्रयोग कर सकते हो, बच्चे को विजुअल एड्स आप इसमें दिखा सकते हो, जो आप दिखाना चाह रहे हो उसके चित्र आप इस विधि में बच्चे को दिखा सकते हो, ठीक है। उसमें उसको चित्र दिखा सकते हो आप, ठीक है। अब चलते हैं आगे साथियों। अब देखो ये जो, जो विधि है ये मूर्त से मूर्त तक ले जाती है, ये मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अब कई कमियां हैं इसमें कि क्या कमियां है, आप व्यक्ति से मातृभाषा को दूर नहीं कर सकते, ये कमियां हैं। आप बच्चे को मातृभाषा से अलग नहीं कर सकते, मातृभाषा से आप बच्चे को अलग नहीं कर सकते, यानी आप बिना मातृभाषा का सहारा लिए बच्चे को कुछ सिखा नहीं सकते। बालक को बिना मातृभाषा का सहारा लिए आप ज्ञान नहीं करवा सकते साथियों, यानी मातृभाषा का आपको प्रयोग लेना ही पड़ेगा, ठीक है। मातृभाषा का आपको उपयोग करना ही पड़ेगा। देखो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। कल दो तीन मेथड और बच रहे हैं अपने, इसको अगले पार्ट में अपन ख़त्म कर देंगे। धन्यवाद।